राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है अपमान। यार तुम्हारे मायके में खाना ढंग का बनता भी है, ये क्या बना दिया? बूंदी का रायता, आलू मटर की सब्जी, पूड़ी। तुम्हें पता है ना कि मुझे ये सब पसंद नहीं है। ये बूंदी का रायता तो मैं अपनी थाली तक में नहीं रखता। संचित अभी खा लो ना प्लीज, मम्मी ने बड़े प्यार से तुम्हारे लिए अपने हाथों से बनाया है, वो भी जबकि वो बीमार है। नित्या ने रिक्वेस्ट करते हुए कहा, लेकिन संचित समझने की जगह बिगड़ते हुए बोला, मुझे नहीं खाना, इसीलिए मैं तुम्हारे मायके में आना पसंद नहीं करता हूँ। यहाँ दामाद की आवा भगत करना किसी को नहीं आता। अरे हमारे यहाँ दामाद की थाली में एक से बढ़कर एक पकवान रखे जाते हैं और यहाँ देखो मीठे के नाम पर कुछ भी नहीं है। संचित अब जो भी है बन चुका है, अभी खा लो ना, माँ ने कितने प्यार से बनाया है। शाम का खाना मैं देख लूंगी, नित्या ने मनोहार करते हुए कहा। शाम का क्या देख लोगी, हो गई आवा भगत, थोड़ी ही देर में निकलेंगे हम यहाँ से, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ आना पसंद नहीं करता। पर नहीं, तुम्हें तो मायके आने की लगी रहती है, पता नहीं तुम औरतें मायके के नाम पर पागल हो जाती हो क्या। मायके के नाम पर तो पति भी नहीं दिखता तुम्हें, पर हम तो रात को जाने वाले थे ना। कह दिया ना, बस कह दिया। संचित बड़बड़ाते हुए खाना खाने लगा, पर उसने बूंदी का रायता थाली में से निकालकर अलग रख दिया। देख कर नित्या को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। कितने प्यार से माँ ने बीमार होने के बावजूद भी संचित और उसके लिए खाना बनाया, पर उसे तो बिल्कुल भी कद्र ही नहीं। मन ही मन नित्या सोचने लगी कि पता नहीं माँ को भी क्या है, कम से कम मेरे आने का इंतजार ही कर लेती, मैं ही आकर खाना बना देती। पर उनकी भी क्या गलती है, घर से निकलते समय फोन किया था कि मम्मी बस हम आ रहे हैं, जैसे यहाँ सब कुछ तैयार ही मिलेगा। मम्मी भी ये सोचकर तैयारी कर देती है कि कम से कम कुछ देर बैठकर बेटी से बात कर लेगी, इसीलिए पहले ही सब काम कर देती है। और पापा इतनी दूर मिठाई लेने गए हैं, पर ये इंसान तो कुछ समझता ही नहीं। इतने में माँ गर्मा गर्म फुल्की लेकर बाहर आई और मनुहार करते हुए संचित के थाली में परोसने लगी। जितनी देर भी माँ संचित के पास खड़ी होती, उतनी देर नित्या की सांसें ऊपर नीचे होती रहती कि कहीं ये शख्स उसकी माँ को कुछ कह ना दे।
जब दोबारा माँ फुलके लेकर आई तो माँ ने पूछा, बेटा खाना तो अच्छा लगा ना? हाँ मम्मी जी, खाना तो ठीक ही है, पर सब्जी में थोड़ा मसाला कम है और साथ में कुछ मीठा होता तो ज्यादा अच्छा लगता। पता है, जब मेरे जीजा जी अपने ससुराल आते हैं तो हम आगे से आगे सारी मिठाइयाँ तैयार करके रखते हैं। संचित ने बड़ी बेशर्मी से कहा। सुनकर माँ के चेहरे की मुस्कुराहट ही गायब हो गई, पर उन्होंने बात को संभालते हुए कहा, हाँ नित्या के पापा तो गए थे मिठाई लेने, पर पता नहीं क्यों इतनी देर लग रही है। तभी बाहर स्कूटर रुकने की आवाज आई तो माँ फटाफट दरवाजे के पास गई। देखा तो नित्या के पापा मिठाई लेकर आ गए थे। आते ही बोले, आज तो बहुत ज्यादा भीड़ थी, कहीं तुमने खाना तो नहीं खिला दिया? नहीं नहीं, अभी बस खाना खाने ही बैठे हैं, तो जल्दी से मिठाई भी परोस दो। बस पापा का कहना था कि माँ फटाफट रसोई में दौड़ी और एक प्लेट में मिठाई सजा कर ले आई। माँ को इस तरह भाग भाग कर काम करते देखकर नित्या को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, पर करती भी क्या। संचित ने जबरदस्ती अपने साथ ही बिठा लिया। अभी शादी बस तीन महीना पहले ही हुई है, इसीलिए नए दामाद नाराज ना हो जाए सोचकर माँ ने भी उसे संचित के पास ही बैठकर खाना खाने को कह दिया। इस तीन महीने की शादी में संचित जब भी ससुराल आता तो माँ पापा उसकी सेवा में हाजिर ही रहते। भैया भाभी तो अपने काम के सिलसिले में दूसरे शहर रहते थे, मम्मी पापा का वहाँ मन नहीं लगता तो वो यहीं ही रहते हैं। पर संचित में इतनी अकल नहीं कि क्यों बुजुर्गों को परेशान करना। अरे उनके घर में सब कुछ आगे से आगे तैयार रहता होगा, आखिर पूरा परिवार एक साथ रहता है, दोनों बहुएं सेवा में हाजिर रहती है। पर यहाँ वैसे उम्मीद करना तो ये गलत है ना। नित्या कुछ भी कहना चाहती तो मम्मी पापा मना कर देते। खैर खाना होने के बाद अभी थोड़ी देर बैठे ही थे कि संचित ने जाने की जिद पकड़ ली। पापा मनुहार करने लगे, बेटा कुछ देर और तो रुक जाओ, और आज तो वैसे भी तुम्हारा संडे है। पर संचित ने काम का बहाना करके विदा ले ही ली। भारी मन से नित्या संचित के साथ वापस ससुराल आ गई। उन दोनों को इतनी जल्दी आया हुआ देखकर सासू माँ ने पूछा, अरे तुम लोग इतनी जल्दी कैसे आ गए? तुम तो रात को आने वाले थे ना। अरे मम्मी, इसकी मम्मी पापा को दामाद की आवा भगत करना तो आता ही नहीं, वही सब्जी रोटी बनाकर पकड़ा देते हैं। ये तो मुझे यहाँ पर ही मिल जाता है, तो मैं वहाँ क्यों जाऊँ? मेरा तो बिल्कुल भी मन नहीं लगता वहाँ पर। सासू माँ ने नित्या की तरफ देखा तो वो निगाहें नीचे करके अपने कमरे में चली गई। पर संचित ने अपना बोलना बदतसूर जारी रखा। अरे हमारे यहाँ देखो, जब भी जीजा जी आते हैं तो कैसे सब उसकी सेवा में लग जाते हैं, कितने तरह के पकवान बना देते हैं और मिठाइयाँ, उनके तो कहने ही क्या। जबकि मेरे ससुराल में क्या बनाया, पनीर की सब्जी, दाल का रायता और बूंदी का रायता जो मैं खाता नहीं, और मिठाई भी खाना खा रहे थे उस समय ससुर जी लेकर आए। बाप रे, मैं तो अगली बार से नित्या को सुबह छोड़कर आऊंगा और शाम को लेकर आ जाऊंगा। जैसी तेरी इच्छा बेटा, तुझा आराम कर, वैसे भी आवा भगत करना हर किसी की बस की बात नहीं। सासू माँ ने संचित को समझाने की जगह आग में घी डालने का काम किया। ये बात रसोई में काम करती हुई बड़ी बहू विधि भी सुन रही थी। उसे नित्या के लिए बहुत बुरा लग रहा था। संचित शुरू से ही बड़ बोला है, विधि के साथ भी एक दो बार ऐसी हरकतें कर चुका था। जब वो अपने बड़े भाई भाभी के साथ उनके मायके गया था, तब भी घर आकर उसने विधि के मायके वालों की मेहमान नवाजी पर प्रश्न उठा दिए थे। वो तो संचित के बड़े भाई अनुज समझदार थे, इसीलिए बात ज्यादा आगे नहीं बढ़ी, पर खुद के ससुराल में भी यही हरकतें। विधि नित्या के पास गई और उसे समझा बुझाकर रसोई में ले आई। बात आई गई हो गई। कुछ दिनों बाद ननद नीतू और उसके पति देवेश का आना हुआ। उन्हें देखकर संचित बड़ा खुश हुआ और नित्या से बोला, अब देखना मेहमान नवाजी किसे कहते हैं, अब पता चलेगा तुम्हें। मेरी बात सुनकर तो पूरा मुंह फूल जाता है तुम्हारा। नित्या को संचित की बात का बहुत बुरा लगा। उसने ये बात विधि को बताई तो विधि ने कहा, फिक्र मत करो देवरानी जी, अब पता लगने ही दो, आखिर हम भी तो देखे मेहमान नवाजी किसे कहते हैं। कहकर विधि ने नित्या की तरफ देखा और बस दोनों देवरानी जेठानी मुस्कुराकर रह गई। तभी दोनों देवरानी जेठानी नित्या और विधि ने मिलकर कुछ प्लान किया। अभी दोनों देवरानी जेठानी रसोई में खड़ी होकर बातें ही कर रही थी कि इतने में सासू माँ रसोई में आई। अरे तुम दोनों यहाँ क्या कर रही हो? बाहर देखो दामाद जी और नीतू आए हैं, एक बार बाहर आकर उन्हें प्रणाम तो कर लो और फिर जल्दी जल्दी चाय नाश्ते की तैयारी करो। आखिर नित्या और विधि दोनों रसोई में से निकलकर बाहर आई। जीजा जी और नीतू को प्रणाम कर दोनों के हाल चाल पूछने के बाद दोनों ने रसोई का रुख किया। लेकिन तभी देवेश जी ने सासू माँ से कहा, मम्मी जी मुझे आधे घंटे में ही अपनी जरूरी मीटिंग के लिए रवाना होना है, तो प्लीज नाश्ता थोड़ा जल्दी करवा दीजिए। सासू माँ ने दोनों बहुओं की तरफ देखा। दोनों समझ गए कि सासू माँ आखिर कहना क्या चाहती है।
इसीलिए दोनों ने आश्वासन दिया और रसोई में आ गई और लग गई दोनों नाश्ता बनाने में। इतने में सासू माँ रसोई में आई, कुछ ढंग का नाश्ता बनाना, हमारे यहाँ दामाद को यूं रूखा सूखा नहीं रखा जाता है। पर मम्मी जी इतनी जल्दी क्या ढंग का बनेगा, पोहे बना लेते हैं और बाहर से जलेबी मंगवा लीजिए। अरे दामाद जी आज इतने दिनों बाद आए हैं तो बाहर से क्यों मंगवाएंगे, घर में ही बनाएंगे। पर जीजा जी को तो अपनी अर्जेंट मीटिंग में जाना है ना, उन्होंने पहले ही कह दिया है और इस तरह अचानक आए हैं तो कोई तैयारी भी नहीं है। आप कहो तो बेसन की पकौड़ी या चीले बना देती हूँ। नहीं नहीं, एक मिनट रुको, मैं संचित को ही बोल देती हूँ, वो बाहर से नाश्ता लेकर आएगा। तुम ये पोहे पकौड़ी रहने ही दो। सासू माँ ने संचित को बुलाकर बाहर से नाश्ता लाने के लिए कहा तो संचित ने कहा, अरे मम्मी, घर में दो दो बहू है, फिर भी नाश्ता बाहर से आएगा क्या? अरे तो घर में क्या हर चीज पहले से ही तैयार रहती है? तेरे जीजा जी इतनी जल्दी कर रहे हैं कि इतनी जल्दी नाश्ता नहीं बन पाएगा। संचित ने नित्या की तरफ देखा जो शायद मंद मंद मुस्कुरा रही थी। उसे देखकर संचित छेप गया और चुपचाप बाहर से नाश्ता लाने के लिए निकल गया। लेकिन इन सब बातचीत में ही पंद्रह मिनट निकल गए। जब तक संचित घर आया, जीजा जी अपनी मीटिंग के लिए रवाना हो चुके थे। उसे देखते ही नीतू बोली, क्या भाई थोड़ा जल्दी ही आता, देख तेरे जीजा जी भूखे ही मीटिंग के लिए निकल गए। पर दीदी हर चीज में थोड़ा वक्त तो लगता ही है ना। हाँ पर तेरे जीजा जी नहीं समझे तो मैं क्या करूं? खैर कोई बात नहीं भाभी, आप मेरा और मम्मी का तो नाश्ता लगा दो। नीतू ने कहा तो विधि सबके लिए नाश्ता लगाकर ले आई और सबने मिलकर नाश्ता किया। तभी सासू माँ ने कहा, दोपहर में कुछ ढंग का बना लेना, बेचारे दामाद जी भूखे ही गए हैं और उन्होंने कहा है कि वो दोपहर का खाना घर पर ही आकर खाएंगे, वैसे भी उन्हें बाहर का पचता नहीं है। सासू माँ की बात सुनकर दोनों देवरानी जेठानी मुस्कुराने लगी। विधि ने कहा, मम्मी जी क्या बनाना है आप बता तो दीजिए। नित्या तो रसोई में जाने से रही, वो महीने हो गई है। अच्छा ठीक है, तुम ही बना लेना, तुम्हें तो वैसे भी दामाद जी की पसंद का पता है, कहकर सासू माँ नीतू से बात करने लगी। सुनकर नित्या ने विधि की तरफ देखा तो विधि ने उसे इशारा किया और रसोई में काम करने के लिए चल गई। पर ये क्या, थोड़ी ही देर बाद अचानक विधि की जोर से आवाज आई, उई माँ, मर गई मैं तो। आवाज सुनकर सासू माँ और नीतू रसोई में दौड़ी चली आई। देखा तो विधि जमीन पर पड़ी हुई थी। अरे क्या हुआ तुझे, भली चंगी तो रसोई में आई थी। मम्मी जी मेरा पैर स्लिप हो गया, हाय रे मेरा पैर, मेरी कमर। जैसे तैसे दोनों माँ बेटी विधि को सहारा देकर कमरे तक छोड़ाई और नित्या को बोल गई, नित्या जरा इसके पैर और कमर पर आयोडेक्स तो मल देना, तब तक हम खाने की तैयारी करते हैं। दोनों माँ बेटी रसोई में चल दी। इधर नित्या आयोडेक्स लेकर कमरे का दरवाजा बंद कर विधि के पास आकर बैठ गई। दोनों की हंसी रुक ही नहीं रही थी, लेकिन करते भी क्या, आखिरकार बताना जरूरी था कि बहुओं के दम पर दूसरों की मेहमान नवाजी करना बहुत आसान होता है। खैर, दोपहर में दामाद जी घर पर आए, तब तक संचित भी घर आ चुका था। दोनों जीजा साले साथ में ही खाना खाने बैठे। इतने में नीतू ने देवेश जी और संचित को खाना परोसा। खाने को देखकर एक बार तो संचित का चेहरा भी बन गया। खाने में दाल चावल, रोटी, भिंडी की सब्जी और बूंदी का रायता था। वहीं मीठे में सूजी का हलवा था। संचित कुछ कहता इससे पहले ही देवेश जी बोले, अरे मैं ये भिंडी की सब्जी तो खाता नहीं हूँ, आज लगता है विधि ये बात भूल गई है। कहते हुए देवेश जी ने भिंडी की सब्जी एक कटोरी में अलग रख दी। अरे विधि भाभी को चोट लग गई है और नित्या भाभी रसोई में जा नहीं सकती थी, इस कारण से मम्मी ने खाना बनाया है। आज एक दिन भिंडी की सब्जी खा लो ना। नीतू ने धीरे से कहा, देखो पहली चीज तो मैं भिंडी की सब्जी खाता नहीं हूँ, तुम्हें पता था तो तुम्हें बनवाना ही नहीं चाहिए थी। दूसरा ये क्या सूजी का हलवा बना के रख दिया है, मुझे इतना मीठा पसंद नहीं, इसे भी निकाल दो, देवेश ने कहा। सुनकर नीतू ने थोड़ी तलखी से देवेश जी से कहा, पति देव मेरा मायका आपका ससुराल है, कोई फाइव स्टार होटल नहीं जहां सब कुछ आपके मन मुताबिक ऑर्डर करो और मिल जाए। सामने वाला की परिस्थितियों को भी समझना चाहिए। माँ ने बुजुर्ग होते हुए भी कितने प्यार से आपके लिए खाना बनाया है, और वो भी कोई आज के जमाने की मिठाई तो जानती नहीं है, मुझसे भी ज्यादा मदद नहीं ली। माँ ने बाहर से भी ऑर्डर करने से मना कर दिया कि आज तो दामाद जी को अपने हाथों से खाना बनाकर खिलाऊंगी और आप हैं कि। नीतू के इतना कहते ही देवेश जी चुपचाप खाना खाने लगे।
हालांकि देवेश और नीतू धीरे धीरे बातें कर रहे थे, लेकिन संचित तो पास में ही बैठा हुआ था, उसे तो सब सुनाई दे रहा था। लेकिन उसने ये सोचकर कुछ नहीं कहा कि जीजाजी नाराज न हो जाए। वह चुपचाप खाना खा रहा था। आज उसने अपनी थाली में से बूंदी का रायता भी नहीं निकाला। नित्या ये सब देख रही थी और संचित उसे निगाहें नहीं मिला पा रहा था। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना और इस कहानी पे आपकी क्या राय हमें comment करके जरूर बताना। धन्यवाद।